हमें पता है कि जवान rhinoceros, vaquita, mountain gorilla, tiger, Asian elephant, orangutans, leatherback turtles ये सब endangered species खत्म होने वाली प्रजाति में आते हैं। अब इस लिस्ट में और एक एम्फीबियन ऐड हो गई है। ऑस्ट्रेलिया के पास के पापुआ न्यू गिनी में Solomon Islands में ज़्यादातर ट्राइबल्स और अनसिविलाइज्ड पीपल रहते हैं। इन लोग यूजुअली कॉन्फर गुप्पी फैमिली के frog जो एक से दो फीट रहती है, उसको बुश चिकन नाम से बोलते हैं और उसको खाते भी हैं। डॉग्स के मदद से ही इसको हंट करते हैं। अभी अचानक ये frog सोशल मीडिया में बहुत वायरल हो गया है। Solomon Islands के ग्रामीणों को एक Giant Frog ने हैरान कर दिया। यह GiantFrog नॉर्मल जैसा एक से दो फीट नहीं, तीन से चार फीट इंसानी बच्चे के आकार जितना बड़ा था। Solomon Islands के होनियारा के जिम्मी ह्यूगो ने एक पिक्चर खींचा जो सोशल मीडिया पर बड़ी चर्चा का विषय बन गया है। यह frog endangered species खत्म होने वाली प्रजाति का है। टिम्बर मिलिंग ऑपरेशन के ओनर ह्यूगो ने अप्रैल में जब जंगली सुअर का हंटिंग करते समय मजदूरों को यह Giant Frog मिला, जिसका पिक्चर ह्यूगो ने एफबी पर शेयर किया। ह्यूगो ने कहा कि यह बुश चिकन है और यह चिकन से भी ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। सोशल मीडिया यूजर्स को ह्यूगो की पिक्चर पर भारी भरकम मेंढक से अचंभित करने वाली कमेंट्स छोड़कर आश्चर्यचकित रह गए हैं। यहाँ तक कि विशेषज्ञ भी इसके आकार से हैरान है। ऑस्ट्रेलियन म्यूजियम में amphibian and reptiles biological conservation के क्यूरेटर जोडी रोली ने कहा कि उन्होंने कभी भी इतना बड़ा Giant Frog नहीं देखा है और यह काफी पुराना होगा। यह Giant Frog आज पोल्यूशन और इंक्रीज इन पॉपुलेशन के कारण आबादी में गिरावट का सामना कर रहे हैं।